Welcome dear students. Today we will discuss about the first periodic test in social science that we have already done. बच्चों, आज हम अपने पहले PERIODIC TEST को डिस्कस करेंगे। आइए शुरू करते हैं। This is your first question. Oceans, rivers, lakes and the moisture in the air are all part of which of earth spheres? महासागर, नदियाँ, झीलें और वायु में मौजूद नमी, ये सभी पृथ्वी के किस भाग का हिस्सा हैं? Hydrosphere, atmosphere, lithosphere and biosphere. These are the options. बच्चों, हमने अपने इस चैप्टर में, Geography के पहले चैप्टर में, एनवायरनमेंट में ये पढ़ा था कि there are four major domains of earth system. These are the domains. Lithosphere, this is the first section, hydrosphere, atmosphere and biosphere. ये चार बड़े उपविभाग हैं हमारे पर्यावरण के और इनमें सभी अलग-अलग खंडों से, अलग-अलग भागों से संबंधित हैं। लिथोस्फीयर की अगर हम बात करें, lithosphere is about earth crust, पृथ्वी के स्थलीय भाग की बात करता है, स्थलमंडल इसे हिंदी में हम कहते हैं। दूसरा जो खंड है वो एटमॉस्फेयर यानी वायुमंडल की बात करता है। हमारी पृथ्वी के चारों तरफ वो वातावरण, वो गैसीय कंपोजिशन जो हमें पृथ्वी पर जीवन रक्षक प्रणाली के लिए हमें सहायता करता है, उसे एटमॉस्फेयर या वायुमंडल कहते हैं। इसी तरीके से जल को धारण करने वाले हिस्से को हम हाइड्रोस्फीयर या जलमंडल कहते हैं, जबकि इन तीनों का जो इंटरेक्शन जोन है या जो उनका संक्रमण क्षेत्र है जहाँ पर जीवन के लिए अनुकूल दशाएं बनती हैं, वहाँ पर जीवन मंडल यानी बायोस्फीयर की बात हम करते हैं, जिसमें मैन या ह्यूमन बीइंग भी शामिल है और साथ-साथ प्लांट और एनिमल किंगडम के रूप में भी हमें जीवन के कई रूप दिखाई देते हैं। ये सभी इन्वायरमेंट के डोमेन्स या विभाग कहे जाते हैं। अब अपने मूल प्रश्न पर वापस आते हैं। हमारे क्वेश्चन में पूछा गया है कि ये सभी यानी ओशन, रिवर्स, लेक्स और मॉइस्चर इन द एयर किसका भाग हैं। हमने अभी भी पढ़ा, जल इसके जो सभी विभाग हैं उनमें जल को धारण करने वाला जो हिस्सा है हमारे एनवायरनमेंट का, उसे हम हाइड्रोस्फीयर या जलमंडल कहते हैं। इस तरीके से हमने अपने उत्तर की पहचान की। Right answer is hydrosphere. Move to the next question. A hunter will exchange animal skin with a farmer for grains. Is it barter system? एक शिकारी अनाज के लिए एक किसान को जानवर की खाल देगा, क्या ये वस्तु विनिमय है? एक्सचेंज ऑफ गुड्स या वस्तु विनिमय या बार्टर सिस्टम किसे कहते हैं, पहले हम ये समझने का प्रयास करें, फिर इस उदाहरण को उस पर लागू करेंगे। बच्चों, एक ऐसे समय में जबकि मुद्रा का चलन नहीं था, करेंसी का चलन नहीं था, currency in the form of coins यानी सिक्के या हम कागज़ के टुकड़े वाली जो हमारे पास जो नोट चलन में है, या हम प्लास्टिक करेंसी भी इस्तेमाल करते हैं एटीएम के रूप में, बिट करेंसी इस्तेमाल करते हैं जब हम नेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग कर रहे हैं। इस तरह की किसी भी करेंसी का चलन जब समाज में नहीं था तो लोग अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए एक सामान जो किसी एक व्यक्ति के पास मौजूद था उसको दे करके दूसरे व्यक्ति को, और दूसरे व्यक्ति के पास जो उपलब्ध सामान है उसको उसके बदले में ले करके अपनी ज़रूरतें पूरी कर लिया करते थे। यानी यहाँ पर करेंसी की या मुद्रा की कहीं पर आवश्यकता नहीं थी, केवल सामानों का एक्सचेंज यानी एक सामान दे करके दूसरा सामान ले लिया जाता था। इस सिस्टम को एक्सचेंज ऑफ गुड्स या वस्तु विनिमय कहा जाता था और इसके लिए एक सामान्य शब्द बार्टर सिस्टम चलन में है। बार्टर सिस्टम जो अब लगभग नहीं के बराबर इस्तेमाल होता है, केवल बहुत पिछड़े इलाके, कुछ ऐसे जनजातीय इलाके विश्व के दुनिया के हैं जहाँ पर अभी भी लोग सामान के बदले सामान लेकर के अपना काम चलाते हैं। इस सिस्टम को हम बार्टर सिस्टम या वस्तु विनिमय कहते हैं। इस एग्जाम्पल को देखें जो क्वेश्चन में पूछा गया है। A hunter will exchange animal skin with a farmer for grains, यानी हंटर को चाहिए ग्रेन और बदले में वो दे सकता है एनिमल स्किन फार्मर को, फार्मर के पास है ग्रेन, यानी यहाँ पर दो लोगों की ज़रूरतें आपस में एक दूसरे के साथ साझा हो सकती हैं। सामानों की लेन देन करके बिना करेंसी के भी अपना काम चला सकते हैं। यही यही सिस्टम अभी हमने पढ़ा कि ये वस्तु विनिमय है या बार्टर सिस्टम है, यानी यहाँ जो दिया गया उदाहरण है वो बार्टर सिस्टम का वस्तु विनिमय का उदाहरण है। This is true fact. इस क्वेश्चन का आंसर हमने कर लिया। Now move to the next question. Question number three, is this a positive और negative example of human modification of the environment in the given picture? बच्चों नीचे एक चित्र दिया गया है और इसमें पूछा गया है कि जो मानव का किया हुआ संशोधन है प्रकृति में, पर्यावरण में, उसका ये नीचे दी गई जो चित्र है ये सकारात्मक उदाहरण है या नकारात्मक उदाहरण है। हम नीचे देख सकते हैं एक फैक्ट्री का चित्र है, बहुत सारी चिमनियाँ यहाँ लगी हैं। ये प्राकृतिक पर्यावरण में इंसानों का किया हुआ परिवर्तन है। हमने पढ़ा था कि बिल्डिंग्स, स्ट्रक्चर्स जितने भी हैं वो सब इंसानों के बनाए हुए संरचनाएं हैं। ये मानव निर्मित पर्यावरण है और ये मानव निर्मित पर्यावरण हमारे प्राकृतिक पर्यावरण को दूषित कर रहा है। हम देख सकते हैं कि बहुत सारा पोल्यूशन, एयर पोल्यूशन के रूप में हमें दिखाई दे रहा है। तो ये जो एग्जाम्पल है, ये जो मॉडिफिकेशन है, ह्यूमन मॉडिफिकेशन ऑफ एनवायरनमेंट, ये एक नेगेटिव एग्जाम्पल है, एक नकारात्मक उदाहरण है। इसे हम आसानी से चित्र देख करके समझ सकते हैं। Now fourth question, fourth question, what is the depth of deepest mine in the world located in South Africa? दक्षिण अफ्रीका में स्थित विश्व की सबसे गहरी खान की गहराई कितनी है? ये फैक्ट बिल्कुल शुरुआत में ही जब हम इनसाइड the earth यानी पृथ्वी के अंदर वाला दूसरा चैप्टर अपना GEOGRAPHY का पढ़ते हैं तो वहाँ पर बिल्कुल शुरुआत में पहले पेज पर ही साइट की इन्फॉर्मेशन में ही दिया हुआ है कि विश्व की जो सबसे गहरी खान है वो साउथ अफ्रीका में है। इसकी जानकारी लेते हैं। साउथ अफ्रीका ये अफ्रीका का एक देश है, बिल्कुल दक्षिण में है, इसलिए इसका नाम दक्षिण अफ्रीका है, साउथ अफ्रीका। इसका एक इंपॉर्टेंट शहर है जोहान्सबर्ग। जोहान्सबर्ग के पास ही एक बहुत इंपॉर्टेंट माइन है जिसका नाम है पॉनिंग। पॉनिंग शब्द लिखा जाता है एम के साथ शुरू करते हैं, लेकिन एम is silent, हम इसको पढ़ते हैं पॉनिंग। पॉनिंग एक गोल्ड माइन है, एक सोने की खान है और सोना मिलते जाने की वजह से लगातार उसकी खान की खुदाई की जाती रही। लगातार खुदाई से उसकी गहराई बहुत ज़्यादा हो गई, यानी बहुत गहराई में हमें यहाँ पर सोना मिलता है और वो लगभग लगभग चार kilometre, this is depth of four kilometre. Poning नाम की इस माइन जो कि गोल्ड माइन है, चार किलोमीटर की गहराई तक यहाँ पर खुदाई की गई है और ये साउथ अफ्रीका में है। अब हम अपने क्वेश्चन में वापस आते हैं। डीपेस्ट माइन साउथ अफ्रीका में जो है उसकी गहराई पूछी गई, हमने अभी भी पढ़ा कि वो फोर किलोमीटर्स या चार किलोमीटर है। सही उत्तर।
Fifth question, which rock is molten magma made up of? पिघले हुए मैग्मा से कौन सी शैल बनती है? हम रॉक साइकिल की एक बार थोड़ी सी बात कर लें। हमने रॉक साइकिल में देखा था कि जो धरती के अंदर जो मोल्टन रॉक है, मोल्टन मैग्मा होता है, जिसको हम अंदर पिघली हुई चट्टानों को हम मैग्मा कहते हैं, और बाद में ये दरारों के जरिए, ब्लास्ट के जरिए सरफेस पर ऊपर की तरफ निकल करके आता है। ये बाहर निकलने पर लावा के रूप में जमता है और जम करके फिर एक चट्टान बना लेता है, एक तरह की रॉक बन जाती है। और इस रॉक को जो कि अग्नि से बना है, इग्नियस से बना है, इसको हम आग्नेय शैल कहते हैं, इंग्लिश में हम इसे इग्नियस रॉक कहते हैं। बाद में इग्नियस रॉक टूटती फूटती है, सेडिमेंट्री रॉक में कन्वर्ट हो जाती है। और ये सेडिमेंट्री रॉक भी और मेटा जो इग्नियस रॉक है, ये दोनों ही बाद में जब इन पर बहुत सारा टेम्परेचर या बहुत सारा प्रेशर यानी दबाव और तापमान काम करते हैं तो ये दोनों मॉडिफाई होकर मेटामॉर्फिक रॉक यानी रूपांतरित चट्टान बन जाती हैं। ये हमने जनरल रॉक साइकिल पढ़ी थी। इसमें हमने पढ़ा था कि मैग्मा से बनने वाली जो प्राइमरी रॉक है, प्राथमिक जो शैल है, वो इग्नियस रॉक है। नाम से ही स्पष्ट है कि अग्नि से संबंध है इसका, जलती हुई चट्टानों से संबंध है, मैग्मा से संबंध है इसका। Igneous rock is the right answer. पिघले हुए मैग्मा से, मोल्टन मैग्मा से बनने वाली जो रॉक है वो इग्नियस रॉक है। Next question, this is six question. White marble of Taj Mahal is an example of which type of rock? बच्चों ये ताजमहल है, ये संरचना आप पहचानते हैं। ताजमहल में जो पत्थर इस्तेमाल किए गए हैं वो वाइट मार्बल या सफ़ेद संगमरमर पत्थर इस्तेमाल किए गए हैं। वो किस प्रकार की चट्टान है? वो चट्टान है मेटामॉर्फिक रॉक का एग्जाम्पल है, एक रूपांतरित या कायांतरित प्रकार की शैल है। ये इसका सही उत्तर है। इसको भी जरा हम समझते हैं। हमने यहाँ पर अभी अभी पढ़ा कि जो भी चट्टानें हैं, जो चाहे आग्नेय चट्टानें हों चाहे सेडिमेंट्री हों, यानी इग्नियस या सेडिमेंट्री दोनों ही तरह की चट्टानें हैं, ये अपना स्वरूप बदल लेती हैं। कब बदलती हैं? इनका स्वरूप बदलता है जब इन पर टेम्परेचर यानी तापमान काम करता है और दबाव काम करता है, तो ये अपना मूल रूप छोड़ करके नए रूप में आ जाती हैं, उनका मेटामॉर्फिज्म हो जाता है, मेटामॉर्फिक रॉक बन जाती हैं। हम ताजमहल वाले एग्जाम्पल में बात करें, ये एक सेडिमेंट्री रॉक का एग्जाम्पल है, इसको हम लाइमस्टोन कहते हैं। लाइमस्टोन यानी चूना पत्थर। ये जो लाइमस्टोन है, इस पर भी जब बहुत सारा टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर इस पर काम करता है, तो ये चट्टान भी कन्वर्ट होकर के अपना मेटामॉर्फिज्म कर लेती है, मेटामॉर्फिक रॉक में कन्वर्ट हो जाती है और ये लाइमस्टोन या चूना पत्थर बदल जाता है वाइट मार्बल में, यानी सफ़ेद संगमरमर बनता है चूना पत्थर की चट्टान से उसके मेटामॉर्फिज्म होने के बाद। अब हम अपने क्वेश्चन में आ जाएं। सफ़ेद संगमरमर की बात अभी हमने की, वाइट मार्बल की, और ये इसमें इस्तेमाल किया गया है। White marble is a metamorphic rock, metamorphism from limestone. Limestone यानी चूना पत्थर की चट्टान से इसका मेटामॉर्फिज्म होकर के वाइट मार्बल बन जाता है। सही उत्तर है कायांतरित शैल।
सेवेंथ क्वेश्चन की बात करें, crust is the inner most layer of the earth. भूपर्पटी या क्रस्ट पृथ्वी की सबसे आंतरिक, सबसे अंदरूनी परत है। अपने टेक्स्ट बुक के इस डायग्राम को याद करें। यहाँ पर स्पष्ट है कि हमने बताया, हमने इसकी जानकारी ली है कि तीन परतें हमारी पृथ्वी के अंदर में मिलती हैं। सबसे बाहरी परत को क्रस्ट कहते हैं, उसके अंदर मेंटल मिलता है, और सबसे अंदरूनी परत को हम कोर कहते हैं। जो इनर मोस्ट लेयर है वो है कोर यानी कि क्रोड। स्वाभाविक तौर पर यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया क्रस्ट के बारे में, क्रस्ट को इनर, इनर लेयर बताया गया है, लेकिन वास्तव में ये गलत है। क्रस्ट जो है हमारी सबसे आउटर मोस्ट लेयर है, इनर मोस्ट लेयर नहीं है। तो ये ट्रू नहीं, ये फॉल्स है। This question is a false fact. Question number 8, this is question number 8. Which language was spoken during fourteen century in present Bengal region? चौदहवीं सदी में वर्तमान बंगाल प्रदेश में कौन सी भाषा बोली जाती है? बच्चों, हमारे हिस्ट्री के पहले ही चैप्टर में एक बहुत प्रसिद्ध कवि की चर्चा है, जो दरबारी कवि भी हुआ करते थे सुल्तान पीरियड में, सल्तनत पीरियड में, अमीर खुसरो, जिन्हें तोताए हिंद भी कहा जाता था। बहुत सारी भाषाओं की उन्हें जानकारी थी। भारत में भाषाओं पर बहुत सारा काम उन्होंने अपने दौर में किया था फोर्टीन सेंचुरी में, और बहुत अलग-अलग हिस्सों में कौन सी भाषाएं बोली जाती हैं इसका भी डिस्क्रिप्शन है, उनकी पुस्तकों में मिलता है। बंगाल में उन्होंने जो भाषा के चलन की बात की है वो भाषा है गौरी या गौड़ी। हिंदी में हम गौड़ी कहते हैं और इंग्लिश में उसको गौरी लिखा है। तो यहाँ पर हम अपने क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। बंगाल प्रदेश की भाषा पूछी गई है, Gauri, Gauri is the right answer. Ninth question की बात करें, this is your ninth question. Ninth question is about a map. ये हमारे फर्स्ट चैप्टर में ही ये मैप बनाया गया है। इस मैप के बारे में पूछा गया है कि आपके अध्याय में दिया गया है जो मानचित्र है वो किसके द्वारा बनाया गया है, मेड बाय हुम। इसका सही आंसर है अल इदरीसी। अल इदरीसी एक अरब भूगोलवेत्ता थे, एक अरब विद्वान थे, और इन्होंने 1154 में ग्यारह सौ चौवन सी में ये ये मैप बनाया था। लेकिन इस मैप में एक बेसिक अंतर है आजकल के दौर के मैप से। इन्होंने नॉर्थ को यानी उत्तर को मैप में नीचे की तरफ दिखाया है, जबकि सामान्य रूप से आजकल जो मैप हम बनाते हैं उनमें नॉर्थ को ऊपर की तरफ हम दिखाते हैं। नॉर्थ को नीचे दिखाने की वजह से ये जो दक्षिण भारत है ये ऊपर हिस्से में दिखाई दे रहा है, यानी साउथ इंडिया ऊपर दिखाई दे रहा है। ये श्रीलंका है जिसका आकार भी काफ़ी बड़ा है। यानी कई सारी हमें तकनीकी तौर पर इस मैप में गलतियाँ दिखाई देती हैं, फिर भी इतने पुराने समय में ये मैप बनाने की वजह से अल इदरीसी को हम मान देते हैं। उन्होंने बहुत छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन भी अपने इस मैप में दी है जो हिस्ट्री के लिहाज से बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। हमने अपने सही उत्तर की पहचान कर ली है। Al Idrisi was the man who made this map in 1154, ग्यारह सौ चौवन में उन्होंने मानचित्र बनाया था। क्वेश्चन नंबर 10 की बात करें, this is question number 10। Cartographer is the person who makes, cartographer वो व्यक्ति है जो बनाता है buildings, maps, paintings and cartoons.
इसी पहले चैप्टर में ये हमें जानकारी मिलती है कि वो व्यक्ति जो मैप्स बनाते हैं उनको हम कार्टोग्राफर कहते हैं, क्योंकि कार्टोग्राफी इज़ अ साइंस और आर्ट ऑफ मैप मेकिंग, यानी मानचित्र बनाने की जो कला या विज्ञान है उसको हम कार्टोग्राफी कहते हैं, और उस व्यक्ति को जो ये काम करते हैं उनको कार्टोग्राफर कहा जाता है। तो स्वाभाविक है कार्टोग्राफर का काम है मानचित्र बनाना। This is the right answer. Eleventh question, this is eleventh question. Who among these following invaded Somnath temple of Gujarat? Gujarat में बहुत प्रसिद्ध ये सोमनाथ का मंदिर है। किसने इस पर आक्रमण किया था लूटपाट करने के उद्देश्य से? वो व्यक्ति था महमूद गजनवी। महमूद गजनी या गजनवी जो है वो अफगानिस्तान का सुल्तान था। अफगानिस्तान में एक रियासत है वहाँ की, गजनी। मैप में हम देख सकते हैं ये अफगानिस्तान में उसकी रियासत थी गजनी, और यहाँ से उसने चारों तरफ ही दुनिया भर में हमले किए लूटपाट करने के उद्देश्य से। जिन क्षेत्रों में जहाँ जो मिल सकता था वो सब लूटपाट करके वो गजनी में इकट्ठा करता था, अपनी समृद्धि को बढ़ाता था। इसने भारत पर भी कई हमले किए थे और वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर यानी एक हज़ार चौबीस सी में उसने सिंध के रास्ते से होते हुए अपने गुजरात में जो सोमनाथ का मंदिर है इस पर भी आक्रमण किया था। मंदिर समृद्धि का केंद्र थे, बहुत सारा धन यहाँ होता था। ये सोमनाथ का मंदिर है, आजकल का ये वर्तमान बना हुआ मंदिर है वहाँ का। इस मंदिर पर हमला करके उसने बहुत सारी संपत्ति लूटी और वो अपने साथ गजनी ले गया। ये उसकी एक बनाई गई चित्र है, उसका बनाया गया एक चित्र है महमूद गजनी का। हमारे इस क्वेश्चन में सोमनाथ टेम्पल को किसने इन्वेट किया था? महमूद गजनी। गजनी या गजनवी भी कहीं कहीं लिखा मिलता है। This is question number twelve. ये एक मानचित्र के बारे में है, एक मैप जिसमें बहुत सारे डायनेस्टीज़ को, बहुत सारे राजवंशों को दिखाया गया है और इसको, इसका सीक्वेंस पूछा गया है वन टू थ्री फोर में कौन कौन से, वन टू थ्री में कौन से कौन से जो राष्ट्र हैं, कौन से डायनेस्टी जो हैं वो राज कर रही हैं भारत के अलग अलग हिस्सों में। जब हम इसे अपने टेक्स्ट बुक से, टेक्स्ट बुक में दिए हुए मैप से इसका कंपैरिजन करते हैं तो ये बिल्कुल स्पष्ट हो जाता है कि ये पहला जो क्षेत्र है फर्स्ट, ये है गुर्जर प्रतिहारों का क्षेत्र नॉर्थ में। दूसरी तरफ सेकंड नंबर पर बंगाल वाले हिस्से में हमें दिखाई देता है कि यहाँ पर पाल वंश का शासन था और नीचे की तरफ जो कर्नाटका और महाराष्ट्र का हिस्सा है वहाँ पर राष्ट्रकूट शासन कर रहे थे और इन तीनों के बीच में आपस में बहुत द्वंद्व था। कन्नौज को लेकर के ये तीनों राजवंश आपस में झगड़ा करते थे। तो वन टू थ्री का जो सही सीक्वेंस है वो गुर्जर प्रतिहार और पाल, गुर्जर प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट है। This is the right answer. जो पहला ऑप्शन है तीनों के संयोजन का वन टू थ्री का, वो पहला ही उत्तर सही है, गुर्जर प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट। थर्टींथ क्वेश्चन की बात करें, this is thirteenth question. Vetti was a tax in Chola empire. क्या ये टैक्स था? बच्चों हमने अपने इस चैप्टर में पढ़ा है कि चोल राजवंश में लगभग 400 अलग अलग तरीके के टैक्स लिए जाते थे और इन 400 टैक्सेस में से वेटी एक टैक्स था जो जनता से लिया जाता था, यानी एक ट्रू फैक्ट है चोल एम्पायर के बारे में। Fourteenth question, who wrote Kitab ul Hind? Kitab ul Hind नाम की पुस्तक किसने लिखी थी? इसका सही उत्तर है अलबरूनी। अलबरूनी एक विद्वान थे।
अलबरूनी आए थे भारत गजनवी के साथ, महमूद गजनवी जो भारत लूटने आया था, ये भारत, इसके साथ ही गजनवी को एक खास शौक था कि वो जिस क्षेत्र में जाता था वहाँ के लोगों की, वहाँ की कल्चर की जानकारी अपने पास रखना चाहता था। इस उद्देश्य से वो अपने साथ बहुत सारे विद्वानों को लेकर के चलता था और अलबरूनी उसके साथ आए हुए विद्वानों में से एक थे। इन्होंने भारत में काफ़ी समय बिताया। यहाँ के जो स्कॉलर्स थे, जो संस्कृत स्कॉलर्स थे, उनके साथ उन्होंने काफ़ी बातचीत की, हमारे लोकल कल्चर को समझा और अपने ढंग से भारत के बारे में एक जानकारी देने वाली बड़ी अच्छी पुस्तक इन्होंने अलबरूनी ने लिखी, जिसको नाम दिया हिंदुस्तान के नाम पर किताबुल हिंद। हिंद की किताब थी और ये उस दौर के इतिहास के बारे में बहुत अच्छी जानकारी देती है। Al Biruni is the right answer of Kitabul Hind. Fifteenth question की बात करें, civil right movement of USA was about, संयुक्त राज्य अमेरिका का नागरिक अधिकार आंदोलन किससे संबंधित था? ये संबंधित था एफ्रो अमेरिकन से। बच्चों बच्चों ये Civics का एक चैप्टर है, बिल्कुल शुरुआत में ही हमें रोजा पार्क्स के बारे में पढ़ने को मिलता है। रोजा पार्क्स एक महिला थी, ये आपके टेक्स्ट बुक से लिया हुआ चित्र है रोजा पार्क का। 1955 में यानी 1955 में इनके साथ एक दुर्घटना होती है, उनके साथ दुर्व्यवहार होता है बस में, जब उनके साथ उनका जो फेलो ट्रेवलर है एक वाइट मैन, वो उनके साथ बदतमीजी करता है रंग भेद को लेकर के, यानी स्किन कलर के बेसिस पर उनको डिस्क्रिमिनेट करने के प्रयास करता है। और यहीं इसी घटना के साथ अमेरिका में एक सिविल राइट मूवमेंट की शुरुआत हुई, एक नागरिक अधिकार आंदोलन की शुरुआत हुई। और 1964 में, 1964 में जाकर के एक कानून बना जिसके जरिए बाद में एफ्रो अमेरिकन यानी ऐसे लोग जिनके पूर्वज अफ्रीका से आए थे और अमेरिका में बसे, उन लोगों के साथ भेदभाव की समाप्ति हुई, अमेरिका में सभी को समान अधिकार मिले। इसीलिए ये समान नागरिक अधिकार का आंदोलन था, civil right movement, Rosa Parks. अपने क्वेश्चन में आ जाएं, इसके बारे में पूछा गया था किससे संबंधित था, ये एफ्रो अमेरिकन से संबंधित आंदोलन था। Sixteenth question, whose autobiography is Joothan? Joothan किसकी आत्मकथा है? ये पुस्त-, ये भी आपके पुस्तक में इसकी चर्चा है। जूठन एक दलित की कहानी है, एक दलित बच्चे की कहानी है, अपने साथ जातिगत आधार पर जो भेदभाव हुए उस पर इस बच्चे की लिखी हुई की कहानी है। और ओम प्रकाश वाल्मीकि की ये लिखी गई पुस्तक है, बहुत पॉपुलर बुक है ये, हमारी टेक्स्ट बुक में भी इसका एग्जाम्पल मिलता है। Right answer is Om Prakash Valmiki Joothan की पुस्तक के लेखक हैं। हम क्वेश्चन नंबर 17 की बात करें, next question, this is 17, the first state who introduce mid day meal scheme. Mid day meal यानी दोपहर में भोजन जो योजना है, इसकी शुरुआत किसने की थी? ये बहुत क्रांतिकारी योजना है, बच्चों को स्कूल में दोपहर का भोजन देना। इस योजना की शुरुआत की थी तमिलनाडु ने। Tamil Nadu was the first state. और ऐसा हमारे टेक्स्ट बुक में भी हमें जानकारी मिलती है कि ईयर 2001 में, 2001 में तमिलनाडु Tamil Nadu was the first state in India who introduced this scheme of mid day meal in 2001 और बाद में सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर भारत के बाकी सारे राज्यों ने भी बारी बारी इस स्कीम को अपने यहाँ पर लागू किया। तमिलनाडु की जो मिड डे मील स्कीम है, हम देख सकते हैं कि ये डिजिटल फॉर्म में अब अवेलेबल है। सारी चीज़ें इसकी तकनीकी तौर पर डिजिटल फॉर्म में अवेलेबल हो गई हैं। ये मिड डे मील स्कीम का एक लोगो है। हम अपने क्वेश्चन में वापस आएँ। मिड डे मील स्कीम की शुरुआत की थी तमिलनाडु ने। Now eighteenth question, this is eighteenth question about PHC. PHC का पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of PHC? बच्चों, पीएचसी का फुल फॉर्म है प्राइमरी हेल्थ सेंटर यानी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र। हमारे आसपास के क्षेत्रों में भी हमें पीएचसीज और सीएचसीज देखने को मिलती हैं, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र। हमारे सेकंड चैप्टर में government in, government role in public health जो हमारा दूसरा चैप्टर है, सरकार की भूमिका स्वास्थ्य में, वहाँ पर इसकी चर्चा है कि जब हम हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ की बात करते हैं तो there are two types, public health care facility and private health care, यानी सरकारी और निजी क्षेत्र में जो स्वास्थ्य की सुविधाएं उनको दो हिस्से में बांटा जा सकता है। पब्लिक हेल्थ सर्विसेज को जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर हमें पता चलता है कि जो दूर दराज की जनता है सभी जगहों पर स्वास्थ्य की सुविधाएं देने के लिए पी एच सीज यानी प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स की स्थापना की गई और बाद में ज़्यादा जनसंख्या के लिए सी एच सीज यानी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स भी बनाए गए। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था पी एच सी के बारे में, primary health centre, this is the full form. बच्चों, इन सभी सिस्टम को हम पब्लिक हेल्थ फैसिलिटी क्यों कहते हैं? क्योंकि ये सारी सुविधाएं जो है वो सरकार हमें देती हैं और सरकार इनको बनाने के लिए हमसे यानी जनता से बहुत तरह के टैक्सेस या कर लिया करती हैं। ये जो टैक्सेस हैं वो पब्लिक देती है, ये जो सरकार है वो भी पब्लिक ही बनाती है, यानी पूर्ण रूपेण यहाँ पर पब्लिक का रोल अहम हो जाता है और इन सारी सर्विसेज को इसीलिए हम पब्लिक हेल्थ सर्विसेज कहते हैं। प्राइमरी हेल्थ सेंटर उसी का एक भाग है। PHC is a part of this public health care service. Question में पीएचसी का पूर्ण रूप पूछा गया है, प्राइमरी हेल्थ सेंटर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सही उत्तर है। नाइनटीन्थ क्वेश्चन पर आए। उन्नीसवां प्रश्न डायरिया के बारे में है। Diarrhoea is not a water borne disease. Diarrhoea एक जलजनित बीमारी नहीं है, ये सही है या नहीं? इसको भी अपने चैप्टर से अगर हम देखना चाहें तो हमारे हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ पर, हेल्थ केयर सर्विसेज पर दो कॉलम में ये इन्फॉर्मेशन हमारी टेक्स्ट बुक में ही दी गई है। कुछ जगहों को, कुछ ऐसे हिस्से जिनको पॉजिटिव मान सकते हैं अपने स्वास्थ्य सुविधाओं के लिहाज से, उनको एक कॉलम में और दूसरे हिस्से में निगेटिव यानी नकारात्मक बिंदु गिनाए गए हैं हमारी टेक्स्ट बुक में। इन नकारात्मक या निगेटिव पॉइंट्स को अगर हम देखें तो यहाँ पर ये लिखा है कि 21% जो है communicable disease water borne disease से होती हैं। अभी तक हम सारी जनता को पीने का पानी उपलब्ध नहीं करा पाए हैं और वाटर बॉर्न डिजीज़ यानी कि जलजनित बीमारियाँ इसकी वजह से हो जाती हैं और वो जलजनित बीमारियों में डायरिया का नाम काफ़ी पहले लिखा गया है, यानी बहुत महत्वपूर्ण बीमारी है जो जलजनित है, यानी पानी पीने के गंदे पानी की वजह से ये बीमारी होती है। हम अपने क्वेश्चन में वापस आएँ, ये पूछा गया है डायरिया जलजनित बीमारी नहीं है। हमने पढ़ा कि जलजनित बीमारी है, यानी ये जो फैक्ट है ये फॉल्स फैक्ट है। Diarrhoea is a water borne disease, not true, this is a false fact. Last question पर आ जाएं, ट्वेंटी क्वेश्चन, बीसवां प्रश्न हमारा है, on which of the following On which of the following does our good health depend? हमारा जो अच्छा स्वास्थ्य है वो किन चीज़ों पर निर्भर करता है? स्वच्छ पेयजल, पीने का साफ पानी हमें चाहिए अच्छे स्वास्थ्य के लिए, प्रदूषण मुक्त हवा यानी पोल्यूशन फ्री एयर भी चाहिए, और हेल्दी हाइजीनिक फूड भी हमें चाहिए, अच्छा स्वस्थ खाना। ये तीनों चीज़ें हमारे लिए अच्छे सेहत के लिए आवश्यक हैं। इसलिए जो चौथा ऑप्शन है ऑल ऑफ these, इनमें से सभी, ये सबसे अप्रोप्रिएट आंसर है। लास्ट ऑप्शन जो है वो सही उत्तर है हमारे इस बीसवें प्रश्न का। इस प्रकार से हमने अपना ये पूरा पेपर सॉल्व किया। बच्चों, उम्मीद है ये चीज़ें आपको समझ में आ गई हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। आप ये सारे क्वेश्चन विद करेक्ट आंसर अपनी नोटबुक में एज अ होमवर्क लिखेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।